हाई हलो गाईस वेलकम टो एक्जाम्स डेली यूट्यूब चैनल आज इस वीडियो में हिंदुस्तांग एरोनोटिक लिमिटर्ड ने रेकृट्मन का नोटिफिकेशन रिलिस किया है उसके बारी में हम देखने वाले है उसके पहले हमारा चैनल को सब्सक्रेब करो बाजू मे वेकेंसी के लिए नोटिफिकेशन रिलिस किया है अभी उसके बारी में देखेंगे इस वीडियो में क्या-क्या देखेंगे करके मैं अभी बताती हूं कोस्ट का नाम क्या है कितना वेकेंसी काली है क्वालिफिकेशन क्या होना चाहिए कैसा अपले करने का आपका सैलरी कित iurman strenographer वर्डर करके 14 बेक post का नाम अधर दिया है। उसके बाज में इह कितना vacancy kali है Н एक aक post के लिए भी वह दिया है000 टोटल 475 vacancy kali है और एक एक post के लिए कितना कितना vacancy kali करके भी ऊपर दिया है। अभी उसके बाज में दिया है qualification details दिया है ITI pass होने का candidates को मतलब जो जो post के लिए आप अपले कर रहे है उसी field में आपको ITI pass होने का अभी उसके नीचे हम देखेंगे stipend के बारे में stipend means salary के बारे में हम देखेंगे Apprentice Acts 1961 के इसाब से आपको per month payment मिलेगा अभी उसके नीचे दिया है reservation के बारे में मतलब category दिया है cast के वाइस से reservation कितना मिलेगा करके SC, ST, OBC, PWD करके सब दिया है उसमें कितना कितना percent आपको reservation मिलेगा करके भी इधर दिया है अभी उसके नीचे देखेंगे Children of Ex-Servicemen उनके लिए भी कितना reservation quota मिलेगा करके भी इधर दिया है कितना percent मिलेगा करके अभी आगे दिया है how to apply how to apply इसमें online application है जो official notification में भी दिया है वो application का link दिया है सीधा उसमें click करो अंदर जाके वो application फिल करो फिर online पे submit करो पहला आप apply करने के पहले ये notification आराम से बैटके पढ़ो जो qualification क्या है age limit क्या है ये सब आराम से बैटके पढ़के उसके बाद आप apply करो उसके नीचे दिया के important instruction करके कैसा apply करने का उसके लिए documents क्या क्या चाहिए करके इसमें दिया है अभी selection process क्या होगा selection process रहेगा आपका application screen होगा experience और qualification के इसाब से आपका application screen होगा उसका merit list official site में उन्होंने डालेंगे उसके नीचे दिया है अभी for latest update of the merit list please visit करके official site का link दिया है जो जो candidates पहला अप्लिक कर चुका है उन्होंने इस link में क्लिक करके आपका application select हुआ क्या नई करके आप देखो आपको कुछ doubts रहेगा तो नीचे comment box पे comment करो इसका description में इसका link दिया है इस notification का आप क्लिक करके वो पढ़ सकते हो कुछ doubts रहेगा तो नीचे comment box पे comment करो हमारा वीडियो पसंद आया तो like करो, support करो, share करो all the best guys thank you